नमस्ते दोस्तों, आप सभी को karvachauth की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमें karvachauth व्रत में क्या-क्या सामग्री चाहिए होती है। सबसे पहले हमें karvachauth व्रत करने के लिए एक पटरा चाहिए होता है जिसमें हम karvachauth पूजा करते हैं और उसके ऊपर रखने के लिए हमें एक लाल वस्त्र। अगर आपके पास पहले से लाल कपड़ा है तो वो भी चल सकता है। उसके बाद हमें करवा माता का कैलेंडर या फोटो लेना होता है। इस कैलेंडर में karvachauth व्रत की कथा भी लिखी होती है और इसमें गणेश भगवान जी भी बने होते हैं। karvachauth व्रत के दिन हमें ये कैलेंडर जरूर लेना होता है। इसके बाद लेना है हमें करवा।
उसके साथ ही हमें करवे लेने हैं। तो देखिए मिट्टी का करवा आता है जिसमें नल लगा हुआ होता है, ऐसे छेद की तरह होता है जिसमें से पानी निकलता है, अर्घ देते हैं यहाँ से हम।
आजकल मार्केट में तो एक से बढ़ के एक करवे मिलते हैं, आपको जो पसंद हो आप उस तरीके का करवा लें। और करवे के मुंह पे कुछ इस तरीके का होल होना चाहिए, यही करवा लिया जाता है karvachauth व्रत पे।
तो इस तरह का करवा आप ले सकते हैं। आजकल बहुत सुंदर सुंदर सजे हुए मिट्टी के करवे आपको मार्केट में मिल जाएंगे।
इसके साथ हमें लेना है ढक्कन और दिया।
तो एक ये करवा हमें लेना है और इसके साथ हमें ढक्कन और दिया भी मिलेगा।
ये उसी दुकान पे मिल जाता है जिस दुकान पे से आप करवा लोगे, उसी के साथ मिलता है।
तो अगर वो भूल भी जाते हैं ना तो आप मांग के ले लेना, इसके साथ ही आता है, ढक्कन के बिना नहीं लेना है।
और कई बार ऐसा हो जाता है कि वो लोग भूल जाते हैं तो आप ले लें उनसे करवा के साथ ढक्कन और दिया।
और साथ में एक दिया भी आता है मिट्टी का। तो ये एक करवा हमारे यहाँ पर लेते हैं।
और किसी के यहाँ पे दो मिट्टी के करवे लिए जाते हैं और किसी के यहाँ पे एक ही मिट्टी का करवा लिया जाता है।
किसी किसी के यहाँ पर दो मिट्टी के करवे लेते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर एक मिट्टी का करवा लिया जाता है। आपके यहाँ पर जितने भी मिट्टी के करवे लिए जाते हो उतने आप ले सकते हैं।
अगर आपके यहाँ पे दो मिट्टी के करवे लिए जाते हैं तो आप दो मिट्टी के करवे लें।
तो देखिए एक तो सजा हुआ आता है, आपको नॉर्मल भी मिल जाएगा इस तरह का, उसमें भी इसी तरह का नल लगा हुआ होगा।
अगर आपके घर पे एक ही मिट्टी का करवा लिया जाता है तो आप एक मिट्टी का करवा लें।
तो
इसके साथ ही हमें एक मीठा करवा लेना होता है, ये भी मार्केट में आसानी से मिल जाता है। ये करवा पार्वती माता का होता है, इसमें खील बतासे भरे जाते हैं। इसके बाद जो ये मीठा करवा है इसको हम बायने के रूप में या पंडिताइन जो हमें कथा सुनाती है उसे दे देते हैं, या आप अपनी सासू माता को या अपनी जेठानी को किसी को भी दे सकते हैं। इसके बाद हम ले लेते हैं जो पूजा के लिए हमें सामग्री चाहिए। हमें पहले चाहिए एक दिया घी का, तिलक करने के लिए रोली ले लेंगे, चावल ले लेंगे और चावल को कई जगह अक्षत्र भी कहा जाता है तो अक्षत ले लेंगे और कलावा ले लेंगे। कलावा ज़रूर ले लीजिए क्योंकि जब हम गणेश भगवान जी की स्थापना करेंगे तो उनको भी वस्त्र स्वरूप हम कलावा ही अर्पित करेंगे। और जो हमने करवे लिए हैं उन करवों के कंठ पे भी हमें बांधना होता है। अब हम एक लोटा जल ले लेंगे, जल हमें पूजा के लिए या भगवान को स्नान कराने के लिए। उसके बाद हम एक कटोरी अनाज या एक प्लेट अनाज ले लेंगे। अगर आपके पास गेहूं है तो सही, चावल या आप कुछ भी अनाज होना चाहिए, आप अनाज ले सकते हैं कोई भी। इसके बाद हम दक्षिणा ले लेंगे, दक्षिणा यथासंभव लें। इसके बाद धूप ले लेंगे। इसके बाद karvachauth माता के लिए हमें सोलह श्रृंगार लेने होते हैं। आप दो जगह श्रृंगार का सामान ले सकते हैं, एक जगह आप दान कर सकते हैं और एक जगह आपके लिए खुद के लिए श्रृंगार का सामान माता के आशीर्वाद के रूप में। अगर आप दो जगह नहीं ले सकते हैं तो आपने जो एक सामान लिया है, जो सोलह श्रृंगार लिए हैं, उसमें से आप कुछ सामान को दान कर दीजिए और कुछ सामान अपने पास रहने दीजिए karvachauth माता के आशीर्वाद के रूप में। इसके बाद हम ले लेंगे बतासे, बतासे भोग लगाने के लिए। बतासे के साथ साथ आप कोई और मिठाई भी ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है या जो आपने बनाई है या आप मार्केट से लेके आए हैं। इसके बाद हम ले लेंगे ऋतुफल, ऋतुफल भी जो आपके पास है वो ले लीजिए। उसके बाद चाहिए हमें छन्नी। अगर छन्नी आपके पास पुरानी है तो वो भी चलेगी, अगर पुरानी ख़राब हो गई तो आप नई भी ले सकते हैं।
छन्नी और थाली हर बार नई लाने की ज़रूरत नहीं है, पर करवा हर साल नया लिया जाता है। इसके बाद ले लेंगे हम फूल। फूल कोई भी हो, अगर आपको फूल मिल जाते हैं तो भी अच्छा है, अगर आपको फूल नहीं मिलते हैं तो तब भी चल जाएगा, बिना फूल के भी हम पूजा कर सकते हैं। अगर आपके पास शादी का जोड़ा है तो आप उसे भी पहन सकते हैं, नहीं तो आप शादी की चुन्नी भी ओढ़ सकते हैं।
करवाचौथ व्रत के दिन बायना निकाला जाता है या अपने सास के लिए या पंडिताइन के लिए, किसी के लिए। आप साड़ी ले सकते हैं, सूट ले सकते हैं, जो आपको सही लगे आप वो ले सकते हैं।
और इस दिन कलर का भी ध्यान रखें, काला, नीला और सफ़ेद कलर आप नहीं ले सकते और ना ही दान कर सकते हैं। इसके बाद करवाचौथ व्रत के पहले दिन ही हमें मेहंदी लगानी होती है, अच्छी अच्छी चूड़ियाँ पहननी होती हैं और हमें करवाचौथ व्रत के दिन पूरा सोलह श्रृंगार करना हो। सोलह श्रृंगार करने के बाद ही हम पूजा करते हैं और इस दिन कई लोग कलश स्थापना भी करते हैं। अगर आपके यहाँ कलश स्थापना करते हैं तो आपको हमने कई बार बत, अपनी वीडियो में बताया है कि कलश स्थापना कैसे करते हैं, आप उसी तरीके से कलश स्थापना कर सकते हैं।
कलश स्थापना के लिए आप एक नारियल ले लीजिए, हल्दी ले लीजिए, सिक्का ले लीजिए, सुपारी ले लीजिए और फूल ले लीजिए। ये पांच चीज़ों से कलश स्थापना कर दीजिएगा।
और कलश के ऊपर रखने के लिए ये आम के पत्ते, ये सारी सामग्री जो मैंने आपको बताई ये करवाचौथ व्रत की सामग्री है। आप भी इसे व्रत से पहले ले लीजिए, जिससे आपको उस दिन परेशानी ना हो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।